बहुत सारे अपडेट्स है in the world of automobiles और आपको मैं जिल्दी से इसके अपडेट्स देते जाऊँगा, पहला अपडेट है Swift, Swift का all new model launch होने वाला है, इसमें दो engine options आएंगे, अब ये किन लोगों के लिए special होगा, एक तो आपको बात बता दू कि यहाँ पे आपको एक separate engine देख होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये specifically mileage oriented customers के लिए होगा, अगर आप mileage चाहते हो, तो I think ये आपके लिए एक special car होने वाला है, क्योंकि ये सबसे efficient car हो सकता है, सबसे ज़्यादा mileage offer करने वाला car हो सकता है, इस segment में, और उसके साथ-साथ normal आपको 1.2 liter car, dual jet engine में मिलेगा, जो आप बलीनों में देखते हो, width, height और length इसमें तोड़ा बढ़ सकता है, बट इतना आप expect मत करो कि ये बलीन दे, then आप definitely swift के लिए wait कर सकते हो, cosmetic update होगा, बहुत सारे changes आएंगे design में, but the body style will still remain the same, Krita का EV spy होते हुए मिला है, और हम clearly इसके interior के parts का भी design देख सकते हैं, और यहाँ पर आपको पता चलता है कि इसके बहुत सारे वो parts, ionic से borrow करेंगे, ionic जैसे आपको पता है, Hyundai का एक बहु power trains के लिए उनको experience है, इस market में, बहार abroad में भी आप देखते हो तो उनके बहुत सारे electric options है, इस time पे electric cars के जब इतना बूम हो रहा है, Hyundai एक बहुत अच्छा decision ले रहा है, उनके सबसे popular car Krita में electric power train को launch करके, तो यह बहुत जल्दी launch होगा, और अगर आप Krita लेने वाले पे और आपको electric power train चाहिए था, या maybe आप Nexon EV के दरफ जाना जाते थे, तो आप जरूर इसके ले वेट कर सकते हो, क्योंकि जब Hyundai इस product को market में लाएगा, अच्छे से research करके लाएगा, so you will not have any other major issues in this, Nissan Magnite का एक facelift आ सकता है, क्या यह facelift completely 4 car को change कर देगा, क्या body style change होगा, इसका answer है no, यह cosmetic update होने वाला है, इसमें आपको additional features भी आ सकते हैं, this is just to keep the product trending, जैसे आपको पता है, इसके sales numbers बहुत जादा नहीं है, मैं यही चाहता हो कि जो Nissan और Renault है, यह दोनों brands अपने काईगर और Magnite में तोड़ा सा insulation को improve करें, उसके साथ साथ तोड़ा quality का जो uniformity है, उसको भी त car में, तो यह बहुत ही बढ़िया सा practical family car हो सकता है, design की बात करें, magnet में कभी design में कोई problem नहीं था, यह काफी imposing और बहुत ही बढ़िया road presence offer करता है, उसके साथ साथ आपको नए color options और new cosmetic update के साथ तोड़े से additional features देखने को मिल सकते, अगर आप magnet खरीदने वाले थे तो तोड़ लोवर waiting for a miss, उनको मैं बता दू कि desire भी बहुत जल्दी launch जाएगा, मारुती का plan change होते रहता है, कभी वो desire को पहले launch करते है, उसके बाद swift को launch करते है, बस इस time मुझे लग रहा है कि पहले swift launch होगा, उसके बाद desire launch होगा, it does not matter, क्योंकि desire का नया model बहुत जल्दी launch होने वाल बट मुझे लगता है कि या पर वो safety में जरूर काम करेगा, अगर आप Honda Amaze लेने वाले होना, तो आप तोड़ा सा वेट कर लीजिए, अगर मारुती एक बहुत safe car offer करता है, यह आपके लिए बड़िया option रह सकता है, तो Amaze के लिए वेट कर रहा है, उसका भी facelifted model launch हो जाए New Swift Desire और New Amaze दूनों प्रोड़क्स मार्केट में आ सकते हैं, और आपके बास options होगा चूंस करने के लिए, तो patience अगर आपके पास है, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा beneficial होगा, क्योंकि आपके पास choose करने के लिए अच्छे options भी रहेंगे, जैसे आपको पता है किया है, यह एक पहला कार होगा अंडर 4 मिटर का जिसमें, लेवन टू का एडा सिस्टम आएगा, यू लिए ट पारारामिक संरूफ, उसके साथ साथ आपको बहुत सारे additional features मिलेंगे, interior का design पूरी तरह से change हो जाएगा, which will have resemblance to XUV400, और 29th of April इस महीने इसका launch होगा, सारे updates आपको इस चैनल में मिलेंगे, तो आप भी तक आपने subscribe नहीं किया, तो subscribe कर लीजिए सारे updates आपको इस कार के, मिलेंगे उसके साथ साथ और भी cars और जो भी news है, उसके बारे में आपको यहाँ पता चलेगे, now big news is Maruki Suzuki, finally एक electric car launch ओने और, and it has been spied, it is called EVX, मैं आपको बता दू कि मुझे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है Japanese brands पर, जब वो एक product launch करते हैं, वो बहुत time लेते हैं, इस market को समझने के लिए, अपने product को समझने के लिए, और test करने के लिए, तो हम expecting this product to be really good, हम सेफटी के बारे में ज़्यादा सोचेंगे नहीं, क्योंकि यह जो product होगा, यह export भ what you get in the segment today, इस car को venue के साथ देगा गया है, और जब size की बात करें, तो यह venue से बहुत ज़्यादा match करता है, I am expecting this car to compete with maybe Creta के size के car के साथ, but we are not sure, क्योंकि इस का जो size है, it does not look as imposing and as big as Hyundai Creta, ज़से आपको बता है, Creta का EV version anyways launch होने ही वाला है, but हमें यह भी बता चला है, कि मारोती EV स्पेस में focus कर रहा है, so electric cars का market emerge होते रहा रहा है, बढ़ते जा रहा है, इस वह बहुत सारे discounts और concession मिल रहा है, government के तरफ से, is this a right move to switch to an electric car, not for everybody, मैं आपको एक बात बता देतो, इस ताइम में भी आप hybrid car के तरफ जा सकते हो, और आपका budget अगर hybrid car जितना नहीं है, और आप बहुत ज़्यादा travel करते हो, for long drives, based on my previous video, आप definitely अभी भी diesel car के तरफ जा सकते हो, based on the state that where you stay, electric cars, आ ज़रूर कर सकते हो, that is also going to be a smartphone, जैसे आपको पता है कि जो lifestyle vehicles होते हैं, जैसे माहिनरा, तार, force, गुर्का, इसका popularity बढ़ते जा रहा है, इसलिए मारूती भी अपना जिमनी लॉंच किया था, इंडिया में ये बात समझ के, कि यांके customers उसको accept करेंगे, it was a different story for मारूती, एक struggling car है, जो तार के sales को beat करना चाता है, और इस list में उपर आना चाता है, वो है force का गुर्का, और force का गुर्का 5-door version बहुत जल्दी launch होने वाला है, जिस तरह से तार का 5-door version launch होगा, so मेरे लिए surprising है, क्योंकि मैं 4th गुर्का के बारे मैं भूल गया था, क्योंकि मुझे लगता कि गुर्का जो है, एक बहुत बढ़िया off-roading car है, बट आपके बाद वो option नहीं देता है, to use it on road, I think तार एक better option है मेरे हिसाब से, क्योंकि it has a decent interior and decent quality, I think force गुर्का का जो इंटीर, जो इंटीर्यर्स है, जो practicality है उस level पर नहीं है, बट मुझे लगता है कि 5-door version के गुर्का म मिनेगा आपको, और आपके family के साथ आप उसको daily use में भी use कर सकते हो, so I think यह बहुत बढ़ा news है, force motors के तरफ से, so let's wait and watch कि यह किस तरह से market करते हैं, और इनके sales numbers यह अगर बढ़ा सकते हैं, या star will still be the king, with all these brands coming qua with electric cars, Kia का Clavis भी launch हो सकता है, Kia Clavis का पूरा report मेरे channel में आपको म साथे details में covered है, तो मैं यह बताना चाहता हूँ आपको, कि electric cars का बहुत जादा boom चल रहा है इस time पर और बहुत सारे brands इस segment में गुसना चाहता है, और Tata जिस तरह से इस market को पकड़ के बैटा है, I think बाकी जो brands अगर इस market में आएंगे, इस segment में आएंगे, तो बहुत जादा options बढ़ेगा, हमारे customers हो, choose करने के लिए, so that is always going to be a good deal, चाहता आपको यह वीडियो पसंद आया, if you liked this video, चल्दी से subscribe कीजिए, और family का पार्ट बनिये, thank you so much, अपको support के लिए, फिर से मिलेंगे, take care, always drive safe for your seatbelts, bye-bye. झाल